नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। आज मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ रीजनिंग के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्ज़ाम में बार बार रिपीटेड होते हैं। ये सारे एग्ज़ाम जो कि ऑल ओवर इंडिया में जितने भी यहाँ पर रीजनिंग में रीजनिंग आती है तो वहाँ पर सारी एग्ज़ामों के लिए ये कवर अप रहेगा वीडियो। तो इसमें एसएससी, रेलवे, पीएससी या फिर अन्य एग्ज़ाम जो है कांस्टेबल, ऐसा ही सारी चीज़ें यहाँ पर सम्मिलित रहेगी। चलिए चलते हैं आज के हमारे इस लेक्चर की ओर, देखते हैं आज का पहला प्रश्न किस प्रकार है। पहला प्रश्न जिस प्रकार आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे दिए गए श्रृंखला को पूरा करिए। अब श्रृंखला यहाँ पर दे रखी है नौ है, सोलह, पच्चीस, छत्तीस, फोर्टी नाइन, सिक्सटी फोर। अब अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो नौ क्या होता है, तीन का स्क्वायर होता है, सोलह मतलब चार का स्क्वायर, पच्चीस मतलब पाँच का स्क्वायर, छत्तीस मतलब छः का स्क्वायर, फोर्टी नाइन मतलब सात का स्क्वायर, चौंसठ मतलब कि, किसका हो गया, आठ का स्क्वायर। तो अगली टर्म जो आएगी यहाँ पर वन वन प्लस होते जा रहा है, तो नाइन का स्क्वायर अगर बात करें तो नाइन का स्क्वायर कितना होता है, एट्टी वन होता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, option number C eighty one इसका करेक्ट आंसर होगा। इसी प्रकार वहाँ पर कंसेप्ट आपको लगाना है वहाँ पर एग्जाम में और क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पर हम बात करते हैं तो अगला प्रश्न जो है आपके सामने वेन डायग्राम से है। जी हाँ, जिसे वेन आरेख के नाम से भी जानते हैं हम, वेन डायग्राम। अब पहली ये यहाँ पर रिलेशन देखना है, ईमानदारी, चतुराई और रुचि। अब ईमानदारी जो रहती है खुद में ही रहेगी, ईमानदारी और चतुराई का कोई संबंध नहीं है, और चतुराई और रुचि आ, का कोई संबंध नहीं है, और रुचि और ईमानदारी का कोई संबंध नहीं है। मतलब कि आपका ऐसा इस प्रकार से यहाँ पर बनेगा। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर मुझे चारों ऑप्शन में से बी वाला दिख रहा है, तो बी क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा। जी हाँ, ध्यान रखिएगा, यहाँ पर अगर इंटरलिंक संबंध होगा तो फिर यहाँ पर अलग अलग प्रकार की डायग्राम बनते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर हम देखते हैं। बोला गया है नीचे दिए गए प्रश्नों में लुप्त संख्या को ज्ञात करना है। यहाँ पर जो लुप्त संख्या है, जैसे कि क्वेश्चन मार्क आप देख रहे हैं। अब सबसे पहले मैं यहाँ पर फर्स्ट वाले से आइडेंटिफाई कर, करता हूँ कि भैया क्या हो रहा है। मुझे बीच में सबसे बड़ी संख्या दिख रही है तैंतीस और मुझे पास में दो, दो, चार और तीन दिख रहे हैं। अब इन सबको अगर प्लस भी कर रहा हूँ तो भी थर्टी थ्री नहीं आएगा, चार तीन सात, सात चार ग्यारह, ग्यारह दो नहीं बाईस होते हैं, तो ये भी नहीं हो रहा। अब मैं देखूँ कि यार दो का स्क्वायर कितना होता है, चार होता है, ये भी दो है, तो दो का स्क्वायर कितना होगा, चार होगा। चार का स्क्वायर कितना होता है, चार का स्क्वायर होता है सोलह, फिर तीन का स्क्वायर कितना होता है यहाँ पर अगर बात करें तीन का स्क्वायर होगा यहाँ पर नौ, तो यहाँ पर चार और चार आठ, आठ और सोलह कितना हो जाएगा चौबीस, चौबीस प्लस नौ कितना होता है तैंतीस। मतलब आसपास की सारी संख्याओं को स्क्वायर कर रहे हैं तो हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर आ रहा है। उसी प्रकार छः का स्क्वायर मैं करता हूँ तो कितना होगा छत्तीस, पाँच का अगर करता हूँ तो कितना होगा पच्चीस, चार का करता हूँ तो कितना होगा सोलह, तीन का अगर मैं करूँगा तो कितना होगा नौ। इन सबको अगर मैं यहाँ पर एड करता हूँ, मैं देखता हूँ यहाँ पर एड करके छः दूनी बारह, बारह और पाँच कितना होता है सत्रह, सत्रह और नौ कितने होंगे यहाँ पर छब्बीस की छः, छः किस ऑप्शन में आ रहा है, ए वाले में आ रहा है, तो यहाँ पर इतना जोड़ने की ज़रूरत नहीं है, तो 86 इसका क्या होगा करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, वैसे एड करें तीन दूनी छः, छः का सात आठ, एट्टी सिक्स इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए चलते हैं अगले इसमें, अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर, चलिए ये वाले प्रश्न को हम देखते हैं। नीचे दिए गए प्रश्न में संबंधित संख्या को चुनना है। अब बात करें यहाँ पर फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन और सामने यहाँ इक्यासी, उसके बाद रेशो दे रखा है यहाँ पर सौ के बाद यहाँ क्वेश्चन मार्क, तो क्या संख्या है। जैसे मैंने फोर्टी नाइन देखा तो मतलब सात का स्क्वायर हो रहा है, एट्टी वन मतलब क्या होता है नौ का स्क्वायर, तो इन दोनों में अंतर देख रहा हूँ तो प्लस दो बड़ा है। सौ मतलब क्या होता है दस का स्क्वायर, दस में अगर दो जोड़ता हूँ तो आ रहा बारह, बारह का स्क्वायर अगर मैं करता हूँ तो कितना आएगा एक सौ चौवालीस, इसका क्या होगा करेक्ट आंसर। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, एक सौ चौवालीस। बिल्कुल इसी प्रकार से यहाँ पर एग्जाम में आपको लोगों को ये क्वेश्चन ऐसे ही सॉल्व करना है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। अगला प्रश्न यहाँ पर श्रृंखला में लुप्त अक्षर को ज्ञात कीजिए। सीक्वेंस है A B C F G H L M N, और यहाँ पर अगर मैं सीक्वेंस देखता हूँ तो ए का होता है वन, बी का होता है टू, सी का थ्री, एफ का होता है six, G seven, H eight होता है, एल का होता है बारह, एम का होता है यहाँ पर तेरह, ए सॉरी तेरह, एन का होता है चौदह। ठीक है, यहाँ पर ये सीक्वेंस है one two three six seven eight, तो तीन से कितना बड़ा छः, तो प्लस तीन हो रहा है यहाँ पर, प्लस तीन, आठ से बारह मतलब क्या हो रहा है प्लस चार, तो यहाँ पर क्या होना चाहिए प्लस पाँच होना चाहिए, तो चौदह प्लस पाँच कितना तो उन्नीस। तो यहाँ पर मैं देखूँ एक दो तीन छः सात आठ, मतलब तीन सीक्वेंस आएगी। उन्नीस पे क्या आता है एस, बीस पे टी और यू पे क्या आ जाएगा इक्कीस आ जाएगा। तो करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पर option number C, option number C क्या होगा इसका करेक्ट आंसर।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, ये भी बहुत अच्छा प्रश्न दिख रहा है। अगर बात करें दिए गए विकल्प में से उस विकल्प का चयन कीजिए जिसमें दी गई संख्या का समूह प्रश्न में दी गई संख्या के समान है। तो अब यहाँ पर अगर मैं बात कर रहा हूँ दिए गए समूह में तीन, सात और पंद्रह हैं, तो इसको मैं एक बार यहाँ पर मेज़र करता हूँ। तीन प्लस चार कितना हो गया? सात। सात में अगर कितना जोड़ूँ जो पंद्रह आ जाए तो पाँच और तीन आठ, आठ जोड़ रहा है। तो उसी प्रकार से मैं यहाँ पर देखता हूँ कि प्लस दो से छः चार बढ़ रहा है, छः से चार दस, ऑप्शन ये नहीं हो सकता। सी को अगर देखता हूँ तो यहाँ पर कितना बढ़ रहा है? चार बढ़ रहा है, और यहाँ पर कितना बढ़ रहा है? आठ। जी हाँ, तो करेक्ट आंसर क्या हो गया? Option number C. और भी देख लेते हैं कि यहाँ पर बी में चार बढ़ रहा है और फिर दस बढ़ रहा है, ये भी नहीं हो सकता। यहाँ पर पाँच बढ़ रहा है और यहाँ पर आगे अगर बात करें तो सात बढ़ रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी क्या है, इसका करेक्ट आंसर है। बिल्कुल इसी प्रकार से वहाँ पर एग्जाम में प्रश्न करना आप लोगों को, ठीक है। सीक्वेंस में बता रहा हूँ, इसी प्रकार के प्रश्न सब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है आपके, SSC, जीडी, रेलवे, व्यापम। चलिए अगले प्रश्न के बारे में हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। अगला प्रश्न है ए का नंबर ट्वेंटी सिक्स, तो ए सी एन के सत्ताईस लिख रहे हैं, तो केट को, को क्या लिखेंगे? अब ए को, ए का नंबर वैसे इक्कीस होता है, मगर ए का विपरीत क्या होता है? जेड होता है। जेड का नंबर छब्बीस होता है, तो मेरे माइंड में आया कि इसके अपोजिट हो सकता है, तो एस यू एन, एस का विपरीत क्या होगा, यू का विपरीत क्या होगा, एन का विपरीत क्या होगा, ठीक है। एस का विपरीत होता है एच, एच का नंबर होता है आठ। यू का विपरीत की अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ तो यू का होता है एफ, एफ का नंबर होता है छः। एन का विपरीत कर रहा हूँ तो यहाँ पर एम एन मतलब मकान नंबर, एम, एम का नंबर कितना हो जाएगा यहाँ पर, एम का हो जाएगा यहाँ पर तेरह। इन सबको अगर प्लस कर रहा हूँ तो कितना आ रहा है, सत्ताईस। इसी प्रकार से सी ए टी को करूँगा तो सी का नंबर होता है, सी का विपरीत देखना एक्स, ए का जेड, टी का टी का अपोजिट अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो जी होता है। एक्स का होता है चौबीस, जेड का छब्बीस, जी का सेवन, तो यहाँ पर पचास प्लस सत्तावन, सत्तावन इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न के बारे में हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर नेक्स्ट प्रश्न जो दे रखा है आपको, दिए गए विकल्पों में से वह शब्द को ढूंढिए जो निम्नलिखित शब्दों में से अक्षर से नहीं बनाया जा सकता, ठीक है। नहीं बनाने वाला क्वेश्चन हमें यहाँ पर देखना, और ये पूरा दे रखा है इंफ्रास्ट्रक्चर। जी हाँ, क्या बोला गया, इंफ्रास्ट्रक्चर। अब अगर मैं यहाँ पर देखूँ एन ए टी, तीन वर्ड लेता हूँ मैं, इसमें एन दिख रहा है, जी हाँ है, ए है, ए भी है, उसके बाद टी भी है, यू भी है, आर ई भी है, आर भी है, ई भी है, तो पहला ऑप्शन नहीं हो सकता है। अब यहाँ पर बात करें, इन दोनों की बात कर लें, यहाँ पर ए और आर तो ऑलरेडी है, ठीक है, सी भी है यहाँ पर, टी ई आर भी है, टी ई आर भी है, ऑप्शन नंबर बी भी नहीं हो सकता है। सी को अगर मैं यहाँ पर देखता हूँ, एफ और आर, जी हाँ, एफ भी आर भी है, ए तो है, C T U R E भी है, तो बस ऑप्शन नंबर कौन सा बच रहा है यहाँ पर, डी वाला। तो डी वाला क्या होगा यहाँ पर, करेक्ट होगा। देख लेते हैं, आर है, ई ऑलरेडी है, एस भी है, टी भी है, आर ठीक है, ए आई ठीक है। तो इसमें करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, एक मिनट, एक मिनट, इसमें अगर यहाँ पर बात कर रहे हैं, जी हाँ, ऑप्शन नंबर बी होगा क्योंकि इस पूरे इसमें एच नहीं आ रहा, तो ऑप्शन बी क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न में यहाँ पर हम लोग चलते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर बात करें, लुप्त संख्या को ज्ञात करना है तो 56, 22, 15 और 8, तो इकतालीस में कैसे ला सकता हूँ, अगर एक संख्या को सॉल्व कर लिया तो दूसरी ऑटोमेटिक हो जाएगी। तो मैंने देखा छप्पन और यहाँ पर दे रखा है पंद्रह और बाईस और आठ दे रखा है, तो बाईस और आठ जोड़ता हूँ तो कितना हो जाएगा यहाँ पर तीस हो जाएगा, और छप्पन प्लस पंद्रह अगर मैं यहाँ पर जा रहा हूँ तो इकसठ हो जाएगा। इकसठ में से अगर तीस माइनस कर रहा हूँ तो इकतालीस, मतलब कि इन दोनों और इन दोनों को प्लस करके माइनस करना। चलिए अगले में मैं लगाता हूँ यहाँ पर चौदह प्लस छः कितना हो रहा है बीस, चौंतीस और ग्यारह कितना हो रहा है यहाँ पर पैंतालीस, पैंतालीस में से अगर यहाँ पर बीस माइनस कर रहा हूँ तो आंसर पच्चीस आएगा। तो करेक्ट आंसर क्या है ट्वेंटी फाइव। जी हाँ, कंसेप्ट सही है, बस ध्यान रखिए यहाँ पर इस प्रकार से भी हो सकता है, आ, क्रॉस में भी हो सकता है।